हेलो दोस्तों, कैसे हैं? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। और जैसे हम विंटर्स में फ्लावरिंग प्लांट की केयर करते हैं कि फ्लावरिंग प्लांट से हमें विंटर्स में भी परमानेंट प्लांट से फूल ऐसे ही मिलते जाएं, तो ऐसे ही हम जो हमारे परमानेंट प्लांट हैं उन्हीं में से एक प्लांट है मनी प्लांट। मनी प्लांट की सर्दियों में कैसे केयर करनी है। अक्सर क्या होता है कि कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनकी पत्तियां पीली हो जाती हैं और डोरमेंसी पीरियड्स में चले जाते हैं। तो उन्हीं में से एक प्लांट है मनी प्लांट। अगर हम अच्छे से इसकी केयर करेंगे तो ये प्लांट हेल्दी भी रहेगा और इसकी पत्तियां भी बहुत खूबसूरत होंगी। ये पत जो प्लांट है अपने आप खुद ब खुद दीवार पे जगह बना लेता है। जितनी इसकी एरियल रूट्स होंगी उतनी ज़्यादा ये प्लांट ऊपर को क्लिम करता रहेगा। तो जितना ये आपका प्लांट ऊपर को जाता रहेगा उतना हेल्दी भी रहेगा और इसकी ग्रोथ अच्छी होती जाएगी। तो अगर हम इस प्लांट की विंटर्स में केयर करना है तो इसको जो है दूध वाले जितनी भी चीज़ें होती हैं, जैसे हम पनीर बनाते हैं, छाछ होती है, या फिर पानी देते समय दूध की दो चार बूंदें उस पानी में मिला देते हैं, तो वो पानी अक्सर हम यूज़ करें इस मनी प्लांट के अंदर, तो हमारे प्लांट की ग्रोथ के साथ साथ इसकी जो नई रूट्स रूट्स भी बनाएगा, एरियल रूट्स भी बनाएगा और न्यू न्यू ब्रांचेस भी इसकी निकल के आएंगी। इस तरह से जो दूध वाली चीज़ें हैं उसमें कैल्शियम की भरपूर मात्रा भरी होती है और मनी प्लांट को कैल्शियम युक्त जो तत्व होते हैं, न्यूट्रिएंट्स, तो बहुत पसंद हैं। तो इसी तरह से आप अपने प्लांट के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा डालते रहें जिससे हमारे प्लांट्स की सर्दियों में भी ग्रोथ इसी तरह से बनी रहे। कहते हैं कि जितना प्लांट आपका घना होगा उतनी ही आपके घर में खुशहाली होगी। तो इस प्लांट को आप घना करने के लिए इन चीज़ों का यूज़ ज़रूर करिएगा। तो ये मेरा प्लांट है पोथोस की एक ब्लूइश वैरायटी है जिसकी पत्तियां लश ग्रीन हैं और आपको देख रहे हैं ये बहुत प्यारे इसके आजकल तो बहुत इतनी वैरायटीज़ आ चुकी है। तो आप अपने नर्सरी में जाते हैं तो इसकी कटिंग ही अगर आपको मिलती है तो वो ले आइएगा, बहुत सारी वैरायटीज़ है इसके अंदर। तो आप अपने प्लांट को सर्दियों में हेल्दी भरा रखने के लिए, हेल्दी बनाने के लिए तो कुछ ना कुछ इस तरह से ऑर्गेनिक चीज़ें यूज़ ज़रूर करते रहिएगा। ये है मॉन्स्टेरा। मॉन्स्टेरा भी इसी फैमिली का ही एक मेंबर है। तो इसकी पत्तियां भी बहुत खूबसूरत होती हैं। तो आप अपने प्लांट के अंदर अगर आप देना चाहो तो इन चीज़ों का यूज़ करके ही आपकी हेल्दी जो ग्रोथ है इसकी बनी रहती है। इसको वेल ड्रेन्ड सॉइल पसंद है। ज़्यादा पानी वाला मॉइस्चर इस मॉइस्चर जिसमें रहता है वो मिट्टी इसको पसंद नहीं है। तो ये मैं पानी दे रही हूँ, कुछ इसके अंदर मैंने दूध की बूंदें डाल दी हैं। तो क्या जितना भी आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। तो पानी आपने सर्दियों में वैसे ही अक्सर कम देना पड़ता है। तो जो है इसको धूप, इंडोर प्लांट्स को अक्सर धूप कम ही मिलती है।
तो इस तरह से हम कुछ ना कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स भरी चीज़ों को डालते रहें जिससे ये हमारा प्लांट हेल्दी भी बना रहे और इसके अंदर जो है, जो न्यूट्रिएंट्स इसको चाहिए होते वो इन चीज़ों से मिलता रहे और अपना जो है ये प्लांट आपकी अच्छे से ग्रोथ कर पाए। ये मैं ले रही हूँ पनीर का पानी। पनीर का पानी अक्सर हम किचन में यूज़ कर लेते हैं, जैसे आटा गूंदने का ये काम आ जाता है या फिर आप अपनी दाल सब्जी में किसी में भी डाल देते हैं। तो अगर मैं थोड़ा सा बचा लेती हूँ अपनी Moneyplants के लिए या अदर्स इंडोर प्लांट्स के लिए, क्योंकि इससे हमारे प्लांट्स की जो पत्तियाँ हैं लश ग्रीन के साथ साथ इसकी हेल्थ भी बहुत अच्छी होती है और ज़्यादा ब्रांचेस और एरियल रूट्स ज़्यादा निकलती हैं। मेरे को ये रिज़ल्ट इस तरह से मिला, मैं आप इसलिए इसलिए आपके साथ शेयर भी कर रही हूँ। तो मैं अक्सर इन प्लांट्स को यही देती हूँ, इसके अंदर थोड़ा सा पानी और मिक्स कर लेती हूँ। तो मैं वन फिफ्थ की रेशो रखती हूँ। अगर मान जी पनीर का पानी डालती हूँ तो फाइव जो मग हैं दूसरे मैं पानी के भी डालती हूँ। तो इस तरह मेरे पूरे प्लांट्स के अंदर ये पानी जाता है। पनीर के पानी के अंदर जो है कार्बोहाइड्रेट है, फैट, प्रोटीन, कैल्शियम की मात्रा बहुत होती है। इसके अलावा इसके अंदर विटामिन और बहुत सारे मिनरल्स भी भरे होते हैं। अगर इतनी सारे मिनरल्स आपके प्लांट को मिलेंगे तो आपका प्लांट हेल्दी के साथ साथ पत्तियाँ भी इतनी बिग साइज़ की हो जाएंगी। ये मैं आपको दिखा रही हूँ, मेरा ये ब्लूइश पोथोस का ही एक प्लांट है जिसकी पत्तियाँ आप देख रहे हैं कितना लार्ज साइज है। मैंने स्टार्टिंग में ब्लूइश पोथो की पत्तियाँ दिखाई हैं, ये वही वाला प्लांट है, इसकी पत्तियों का साइज़ आप देख रहे हैं। मैं अक्सर इन चीज़ों का यूज़ करती हूँ। पनीर का पानी हो गया, चावल का पानी हो गया। अगर पानी देती हूँ थोड़ी दूध की इसके अंदर थोड़ी बूंदें डाल देती हूँ। अगर बटर मिल्क होता है उसकी बूंदें अक्सर इसमें डाल देती हूँ। इससे मेरे प्लांट की देखिए न्यू न्यू ग्रोथ के साथ साथ ये प्लांट की पत्तियों का साइज़ जो है बहुत अच्छे से निकल के आ रहा है। तो आप इन चीज़ों का यूज़ करेंगे तो आपका प्लांट भी हेल्दी होगा। कहते हैं जितना हेल्दी प्लांट होगा उतना ही आपके घर में खुशहाली भी होगी। और दूध वाले जितने भी प्रोडक्ट्स जो होते हैं उनके अंदर कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है, तो आप इन चीज़ों का यूज़ करते रहिएगा। कॉफ़ी पाउडर दे सकते हैं। कॉफ़ी पाउडर जो है हमारे प्लांट के अंदर, हमारे प्लांट की ग्रोथ के लिए और जो हमारी सॉइल होती है उसके अंदर अगर मिक्स करते हैं तो वो भी हमारी जो एक मनी प्लांट को सॉइल चाहिए होती है, इसलिए इससे जो अच्छी सॉइल भी बन जाती है। तो आप मनी प्लांट के अंदर जो है कॉफ़ी पाउडर होता है उसका भी आप एक टीस्पून दो तीन प्लांट्स के अंदर इस तरह से पाउडर फॉर्म में या फिर लिक्विड फॉर्म में दे दीजिएगा, पानी में सो करके या भिगो करके थोड़ा टाइम रख दीजिएगा। तो उससे हमारे प्लांट्स के अंदर देने से हमारे प्लांट में अंदर बहुत सारी जो है नई पत्तियों की जो है निकल के आती है। चावल का पानी दे सकते हैं। चावल के पानी के अंदर भी जो है हमारे बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं, अमीनो एसिड, विटामिन्स पाए जाते हैं, जिससे हमारे प्लांट्स की ग्रोथ भी अच्छी होती है। ये देखिए नवंबर का लास्ट जो है वीक चल रहा है तो अक्सर डॉर्मेंसी में ये हमारा प्लांट है चला जाता है, तो इससे पत्तियाँ जो हैं झड़ जाती हैं। तो ये मेरा टेरिस पे ही रखा हुआ है, तो अभी मौसम चेंज हो गया है तो लेकिन ये हमारा मेरा प्लांट अभी भी इतना लश ग्रीन और इतनी साइज़ अच्छे से इसकी लीव्स का साइज़ है और बहुत अच्छे से ये मेरा प्लांट ग्रोथ कर रहा है, क्योंकि मैं इन्हीं चीज़ों का यूज़ करती हूँ। अक्सर मैं यूज़ करती हूँ तो वो आपके साथ शेयर करती हूँ कि आप भी इस प्लांट के अंदर दे सकते हैं, जिसके आपका प्लांट कोई भी प्लांट है तो डोमेंसी में ही पत्तियाँ पीली जो है ना हो। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो आज हेल्पफुल रहा होगा, यूज़फुल भी रहा होगा। तो मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye. और अपना अपनों का ध्यान रखिएगा, प्लांट्स लगाते रहिएगा। अगर फ्लावरिंग प्लांट लेने हो तो ऑर्गेनिक जो चीज़ों का यूज़ करिएगा अपने प्लांट्स के अंदर, इससे हमारे प्लांट की ग्रोथ के साथ ज़्यादा फूल भी मिलेंगे। Thanks for watching, have a nice day, take care, bye bye. Share करिएगा, लाइक करिएगा। Thank you so much, thank you.